रामपूर में केंज्री अलफ संख्यक मंत्री मुख्तियार अबास नकभी ने दनियापूर शंकरपूर में अपना वोट टाला। इसके बाद वो पत्रकारों से रूबरूर हुए क्या कुछ कहा उन्होंने आप ही सुनिये। जो है वो इस लोगतंत्र को मजबूत करने के लिए अपने मतादिकार का इसलिए एक शेयर है ना कि एक ही सफ में खड़े हो गए महमुद और आयाज ना कोई बंदा रहा और ना कोई बंदा नवास। उसके साथी साथ जो है वो प्रधारमंती नरेन मुदी जी ने जो पिछले क्षोबिधी देने के लिए जोग अपने मतादिकार का इस्तायों करें आज पूरी ताकत के साथ लोग एक स्थाइट है भरपूर सरकार एक सुशासर को समर्पित समावेशी विकास को समर्पित नरेन मोदी जी के नेतिलत वाली सरकार के लिए अपने मतादिकार का इस्तवाल कर रहा है जुआड और जोड़ तोड़ की नहीं बलकि इस पस जनादेश की सरकार के लिए वोट हो रहा है नगवी जी मायती जी का कहना है कि बोफोस घोटाले में कौंगरे सकता से बाहर हो थी और राफेल में भाज पर बाहर हो थी दोको एक बाल लता दें आपको न ये जो हताश निराश्ट लोग हैं उनको एक इस बात कर तो हिसास हुई चुका है कि वो जो है वो सारी कोशिशों के बावजूद सारे जो है वो जूट और फेक और फेब्रिकेटिट कहानियों के बावजूद भी नरेन मोदी जी के परती जनता के प्यार और विश्वास को कम नहीं कर पाए इस लिए इस तरह के अधाशा बारे बेयां सुनाई परते हैं अब इस वक्त तो जनता जो है वो ओट अपने ते रही है तो वोट तह करेगा जनता ओटर तह करेगा कि देश के देश की तस्वीर और देश की तगदीर किस तरह की होगी और किस कहादा नभी जी उतर पदसमे अजरा कि निकलते शुनाव भी निपट जाएगा और यह गड़णी कि गुनाओं कuchar्ट विपल फिड要गा इकतने सीटों किया